साथियों, आने वाले दिनों में कुछ दाईत्व हमारे भी हैं, वज्यानिकों ने हमारा काम किया है, सेटलाइट हो, चद्रयान की आत्रा हो, सामान्य मानवी के जीवन में इसका बहुत बड़ा प्रभाव होता है। और इसलिए इस बार मेरे देश की हुआ शक्ति को विज्ञान के प्रति रूची बढ़े, टेक्नोलोजी के प्रति रूची बढ़े, हमें इस बात को आगे ले जाना है। हम सरफ उत्षा, उत्षा, उमंग, नई उर्जा, सरफ इतने से अटकने वाले लोग नहीं हैं। तो वहीं पर मजबूत कदम रखे, नए उच्छाल के लिए तयार हो जाते हैं। और इसलिए, गुड़ गवर्नेंस के लिए, लास्ट माइल डिलिवरी के लिए, सामान्य मानवी की जिन्दगी में सुधार के लिए, ये स्पेस साइंस कैसे काम आ सकता है, ये सेटलाइट कैसे काम आ सकते हैं, ये हमारी यात्रा कैसे उप्यूगी हो सकती है, उसको हमें आगे बढ़ाना है। और इसलिए मैंने सरकार के सभी विभागों को सुचीत कर रहा हूँ कि वे अपने अपने विभाग में जो जन सामान्य से जुड़े काम है, उन कामों में स्पेस साइंस का, स्पेस टेक्नोलोजी का सेटलाइट के सामर्थ का डिलीवरे में कैसे उप्यूग करें, क्वीक रिस्पॉंस में कैसे उप्यूग करें, ट्रांसपरंसी में कैसे उप्यूग करें, परफेक्शन में कैसे उप्यूग करें, उन सारे बातों की और वो अपनी समस्याओं को खोज के निकाले और मैं देश के नवजवानों को आने वाले दिनों में हैकेथोन और्गनाईज करना चाहता हूँ पिछले दिनों कई हैकेथोन में देश के लाखों विद्यारती 30-40-40 गंटे नन स्टॉप काम करके बड़िया बड़िया आइडिया दिये हैं और उसमें से एक वातावन पैदा हुआ है मैं आने वाले दिनों में ऐसे हैकेथोन की बड़ी स्रंखला चलाना चाहता हूँ ताकि देश का जो यंग माइंड है यंग टेलेंड है और जर जन्जामान्य की मुसीबते हैं इसके सॉलुशन के लिए इस पेस साइंस सेटलाइट से टेक्रालोजी उसका उप्योग करें उस दिशा में हम काम करेंगे